Hello friends, welcome to my channel novel explain. तो इस वीडियो में मैं रिप्लेसमेंट कॉन्ट्रैक्ट manga का नेक्स्ट पार्ट explain करने जा रही हूँ। I hope आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी और इसका जो पहले का पार्ट है आप वो पहले देख लीजिएगा, फिर आपको स्टोरी ज़्यादा अच्छे से समझ आएगी। तो भाई मैं बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। चैप्टर की स्टार्टिंग में हम देखते हैं जो शू चिन है वो वॉशरूम में जाता है और जो पेशू है वो भी बहाना मारकर वहाँ चला जाता है और तभी हम देखते हैं वहाँ पर वो दोनों वॉशरूम में होते हैं और जो होता है पीशु वो शूजी चिन को बोलता है कि शू तुम यहाँ पर हो। तो फिर शूजी चिन उससे बोलता है कि क्या तुम मुझे बुला रहे हो? और फिर वो अपने मन में सोचता है कि जो ये वाइट मून लाइट है वो यहाँ मेरे साथ अकेले में क्यों मिलना चाहता है? क्या उसे मेरी और मिस्टर गू के बीच में जो relationship है उसके बारे में पता चल गया है? क्या ये यहाँ पर मुझे वार्न करने आया है? तभी जो होता है हमारा पी शुशु वो उसे बोलता है कि शू क्या तुम्हें बिल्कुल भी याद नहीं हूँ? तभी जो शूजी चिन है ना वो बोलता है कि क्या मैं पहले पेशु से मिला हूँ? और फिर जो पेशु है वो उससे बोलता है उसकी एक्सप्रेशन देख के अगर तुम्हें मैं याद नहीं हूँ तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं तुम्हें याद करता हूँ और मुझे तुम बिल्कुल अच्छे तरह से याद हो। तभी जो शूजी चिन है वो सोच रहा होता है कि ये आखिर कह क्या रहा है और फिर वो सोचता है कि वैसे मुझे गुहान ने बताया था कि मैं और पुशिशु दोनों ही एक साथ स्कूल में पढ़ते थे, लेकिन मैं इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं जानता, ऐसा लगता है हम वहाँ पर कभी मिले ही नहीं हैं। और फिर ना वो देखता है जो पेशू है उसके जो एक्सप्रेशन है वो बहुत ही ज़्यादा पिटीफुल हो जाते हैं। तभी जो शूजी चिन है वो अपने मन में सोचता है कि इसका जो पिटीफुल लुक है वो बिल्कुल एक डॉग की तरह लग रहा है जो कि रोड साइड पे छोड़ दिया गया है जिसे कोई भी नहीं चाहता हो। तभी फिर वो उसे बोलता है वो सब तो ठीक है, तुम मेरे ओर क्यों आना चाहते हो, तुम मुझे क्यों ढूंढ रहे हो? और फिर वो उसे बोलता है कि तुम मुझे किस लिए ढूंढ रहे हो? तभी पेशुशु उसे बोलता है कि क्या तुम सच में गुहान को लाइक करते हो? तभी शूजी चिन अपने मन में सोचता है कि क्या ये इसलिए वेट कर रहा था, क्या वो अपने जो राइवल है उसे जेलिस फील कराना चाहता है, क्या वो मुझे इंटिमिडेट करने की कोशिश कर रहा है? और फिर वो उससे बोलता है कि इतने एक साल में मैंने ऐसे ही एक्ट नहीं किया है। और फिर वो सोचता है कि अभी वक्त है मेरी एक्टिंग स्किल को दिखाने का, अभी मुझे अपने करेक्टर में आना होगा हम्बल सब्सटीट्यूट और प्यारे से लवर के रूप में। और जब हम देखते हैं शूजी चिन काफ़ी प्यार से उसे बोलता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा हम्बली। सो, अभी हम देखते हैं आगे जो होता है हमारा शूजी चिन वो अपने करेक्टर में आ जाता है और बहुत ही हम्बली बोलता है पी शूशु से कि मिस्टर पी, मैं और मिस्टर गू दोनों ही बस एक असिस्टेंट और बॉस की relationship में हैं और इसके अलावा हम हमारे बीच में कोई relationship नहीं है, मैं सिर्फ उनका एक असिस्टेंट हूँ, आप ओवर थिंक कर रहे हो। तभी पेशुशु से बोलता है कि मेरा ये मतलब नहीं था, मेरा इस वे में तुम्हें कहने का बिल्कुल मतलब नहीं था।
तभी वो फिर से उसे बोलता है कि मुझे तुम्हारे और मिस्टर गू के बारे में हर एक चीज़ पता है और मुझे पता है कि तुम गू फैमिली में क्यों गए हो और तुम्हारे और उसके बीच में जो एग्रीमेंट हुआ था उसके बारे में। फिर वो उससे बोलता है कि मुझे पता है तुम्हें गू फैमिली में किस तरह से ट्रीट किया जाता है। तभी जो है पे शुशु वो मतलब उसका हाथ पकड़ लेता है और फिर वो शूजी चिन उसे बोलता है कि क्या तुम्हें सब कुछ पता है? और फिर वो सोच रहा होता है कि क्या ये वाइट मूनलाइट अब्रॉड से मॉनिटर कर रहा था हमें। और फिर वो बोलता है कि ये मिस्टर हान को लेके काफ़ी ज़्यादा परसिस्टेंट है और ये बहुत ही ज़्यादा स्कम है। फिर वो उससे बोलते हैं, अभी मुझे जाने दो और वो अपना हाथ उससे छुड़वाता है। तभी जो होता है पे शुशु उससे बोलता है कि शू, क्या तुम सच में उस इंसान को लाइक करते हो? क्या तुम उसे इतना ज़्यादा पसंद करते हो? तभी शू जिचिन के पास आता है और उसे हग करता है और फिर जो होता है शू जिचिन वो सोचता है कि ये वाइट मूनलाइट इसे कूल और अलूफ होना चाहिए था। ऐसा ही सुना था मैंने, जैसा उन्होंने डिस्क्राइब किया था, लेकिन ये बिल्कुल भी वैसा नहीं लग रहा है। और फिर वो मतलब अपनी रियलिस्टिक एक्ट पूरा मतलब एक्ट में घुस जाता है और फिर वो उससे बोलता है कि हाँ तुम सही कह रहे हो, मैं मिस्टर गू से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता हूँ। और वो अपने मन में सोच रहा होता है कि मैं उसके साथ सिर्फ पैसों के लिए हूँ। और तभी हम देखते हैं जो पेशुशु है उसके एक्सप्रेशन बहुत ही ज़्यादा चेंज हो जाते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा मतलब हर्ट होता है। और तभी हम देखते हैं आगे शू जिचिन उसके शोल्डर पर टैप करता है और उससे बोलता है कि मिस्टर पे, तुम्हें इतना ज़्यादा सैड होने की ज़रूरत नहीं है, मिस्टर गू के दिल में सिर्फ आप और सिर्फ आप हो। और फिर वो उससे बोलता है कि अभी तुम यहीं पर रुक जाओ, मैं अभी बाहर जाता हूँ पहले। और फिर वो वहाँ से जाने लगता है और सोचता है कि फाइनली मैं अभी फ्री हूँ। तभी जो मतलब पेशू है वो उसके हाथ को पकड़ता है और उससे बोलता है कि उसे बैक हग करता है और उससे बोलता है कि जो गुहान है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है तुम्हारे साथ और वो तुम्हारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, वो हमेशा तुम्हें स्कोल्ड करता है और तुम्हें चेरिश नहीं करता है, वो तुम्हारे अफेक्शन को बिल्कुल भी डिज़र्व नहीं करता है। और फिर वो उससे बोलता है कि जो गुहान है वो दोनों साइड से प्ले कर रहा है। और फिर वो उससे बोलता है कि वो तुम्हारे सेक्रीफाइस के वर्थ इट नहीं है। और फिर वो उससे बोलता है दोबारा से कि तुम्हें उससे बिल्कुल भी प्यार नहीं करना चाहिए, वो तुम्हारा प्यार ऐसे रिसीव कैसे कर सकता है। तभी शूजिचिन अपने मन में सोचता है कि क्या ये पागल हो गया है, ये किस तरह की बातें कर रहा है, क्या ये फिर से दूसरा अपना कोई टैक्टिक इस्तेमाल कर रहा है। तभी वो उसे थोड़ा सा पुश करता है, लेकिन जो पेशुशु है उस पर बिल्कुल भी असर नहीं होता। और पेशुशु से बोलता है कि गुहान बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और वो तुम्हारे लव के वर्थ इट नहीं है, अगर उसकी जगह पर मैं हूँ तुम्हारे साइड तो फिर मैं तुम्हें बहुत ही ज़्यादा चेरिश करूँगा और मैं तुम्हें बिल्कुल भी थोड़ा सा भी सफ़र होने नहीं दूँगा। और फिर वो उससे बोलता है कि मैं तुम्हारे साथ हर एक मोमेंट में तुम्हारे साथ रहूँगा।
तभी शू जिचिन अपने मन में सोचता है कि ये वाइट मूनलाइट ये क्या कर रहा है? क्या इसने मुझे मिस्टेक कर लिया है किसी और को लेकर? फिर वो उससे दूर होता है और फिर पेशुशु उसका नाम लेता है कि शू। तभी पे मतलब शू जिचिन है वो उसे बोलता है कि तुम्हारा पर्पस क्या है? तुम जल्दी से मुझे डायरेक्टली बोल दो, तुम्हें ऐसे माइंड गेम्स प्ले करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है मेरे साथ। तभी पेशुशु उससे बोलता है कि मैं सिर्फ ये कहना चाहता था, मैं सिर्फ ये चाहता हूँ, मतलब फिर वो बोलने ही वाला होता है। तभी जो शू जिचिन है वो थोड़ा सा बैक स्टेप लेता है और वहाँ पर मोप रखा होता है जिसके ऊपर वो फिसल जाता है और वो नीचे गिरने ही वाला होता है कि जो पेशुशु है वो उसे पकड़ लेता है, मतलब पकड़ने जा रहा होता है और उसे बचा लेता है और वो दोनों एक दूसरे के ऊपर गिर जाते हैं। तभी हम देखते हैं वहाँ पर थोड़ा सा रोमांटिक सीन होता है उनका और जो शू जिचिन है वो उसे देखने लगता है और अपने मन में सोचता है ये कितना ज़्यादा क्लोज़ है और उसकी स्मेल भी आ रही है मुझे, कितनी ज़्यादा अच्छी स्मेल आ रही है। और तभी हम देखते हैं जो मतलब पेशुशु है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा फील कर रहा होता है उसके करीब, मतलब उसके करीब जाकर। और तभी हम देखते हैं वहाँ से थोड़ी सी आवाज़ आती है दरवाज़े के पीछे से और शू जिचिन अपने मन में सोच रहा है कि ये किस तरह की साउंड है, ऐसा लग रहा है कोई गेट को ओपन कर रहा है क्या कोई यहाँ पर आ रहा है। तभी वो पेशुशु से बोलता है कि तुम जल्दी से उठो यहाँ से, ऐसा लगता है कोई आ रहा है। और तभी हम देखते हैं बाहर लोग खड़े होते हैं जो कि मतलब बोल रहे होते हैं कि यहाँ पर मुझे अभी भी नॉइज़ आई है, चलो जाके चेक करते हैं। तभी मतलब पेशुशु है वो उसे प्रोटेक्ट करने के पोज में आ जाता है और उसे बोलता है कि शुशु डरो मत, मैं यहाँ पर हूँ तुम्हारे साथ। और इसी के साथ ये वाला चैप्टर फिनिश हो जाता है। तो आपको अभी ये वाला चैप्टर पढ़कर और सुनकर आपको पता चल गया होगा जो पेशुशु है वो एक्चुअल में शू जिचिन को पसंद कर रहा है और बाकी ये एक्ट कर रहा है या फिर वो सच में उसे पसंद कर रहा है, वो हमें नेक्स्ट कुछ और चैप्टर्स में पता चल जाएगा। और इसी के साथ ये वाला चैप्टर यहीं पे फिनिश हो जाता है। आई होप आपको ये स्टोरी पसंद आ रही होगी। सो, अभी हमें पता चल गया इस चैप्टर में जो पेशुशु है उसने पूछा था शू जिचिन से कि क्या तुम्हें मैं याद हूँ, तो इसका मतलब ये है कि वो दोनों पास्ट में मिले हुए थे और वो दोनों साथ में स्कूल में भी पढ़े थे। आपको क्या लगता है मतलब क्या हो सकता है इनका सीन, और अगर कुछ हुआ भी था इनके बीच में तो शू जिचिन को क्यों नहीं याद है? क्या ऐसा हो सकता है कि शू जिचिन की जो मेमोरीज़ हैं वो लॉस हो गई हों, या फिर जो होता है मतलब पी शुशु उसने अपनी सर्जरी करवाई हो, प्लास्टिक सर्जरी, जिसकी वजह से वो उसे रिकग्नाइज़ नहीं कर पा रहे हैं। उनका क्या हो सकता है फंडा, वो आप लोग अपनी इमेजिनेशन से मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सो दैट्स इट. सो मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। बाय।